6 जुलाई की महत्वपूर्ण खबरों को देखेंगे। खाद्य एवं कृषि संगठन, जिसको संयुक्त राष्ट्र खाद्य एवं कृषि संगठन भी कहा जाता है, 16 अक्टूबर 1945 को इस संगठन की स्थापना हुई थी कनाडा में और हेडक्वार्टर इसका इटली की राजधानी रोम में है। अभी हाल ही में चर्चा में रहा क्योंकि क्यू यू डोंगयू ये कहाँ के हैं? चीन के हैं। इनको पुनः महानिदेशक नियुक्त किया गया है खाद्य एवं कृषि संगठन का। एम यू नायर चर्चा में रहे, इनको नए राष्ट्रीय साइबर सुरक्षा समन्वयक के रूप में नियुक्त किया गया है एम यू नायर को। अजीत अगरकर भारतीय क्रिकेटर रहे हैं। भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड के द्वारा, बीसीसीआई के द्वारा सीनियर पुरुष क्रिकेट टीम चयन समिति का इनको अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। शंघाई सहयोग संगठन 4 जुलाई 2023 को भारत की अध्यक्षता में इसका शिखर सम्मेलन आयोजित हुआ, लेकिन ये आभासी शिखर सम्मेलन था, आभासी रूप से आयोजित हुआ। प्रधानमंत्री मोदी ने इसकी अध्यक्षता की। शंघाई सहयोग संगठन की स्थापना 2001 में हुई थी दोस्तों। हेडक्वार्टर इसका बीजिंग में है, चाइना में। तो शंघाई से कंफ्यूज मत होइएगा, इसका जो मुख्यालय है वो है बीजिंग में। 4 जुलाई को ईरान नौवां पूर्ण सदस्य बन गया इस शंघाई सहयोग संगठन का। भारत और पाकिस्तान 2017 में बने थे, इसके नए सदस्य थे। अभी जो सबसे नवीनतम सदस्य बन गया ईरान। इसकी थीम क्या रही इस बार? टूवर्ड्स अ सिक्योर एससीओ। ये सिक्योर जो शब्द है 2018 में किंगदाओ में पीएम मोदी द्वारा दिया गया संक्षिप्त नाम है। वैगनर समूह काफ़ी चर्चा में रहा। रसिया में एक प्राइवेट मिलिट्री कंपनी है। 2014 में दिमित्री उत्किन द्वारा इसको शुरू किया गया था। यूक्रेन में विद्रोहों को दबाने के लिए काफ़ी ये उग्र माने जाते हैं, काफ़ी हिंसक माने जाते हैं ये जो इस समूह में शामिल जो लोग हैं, इन्होंने काफ़ी बर्बरता भी दिखाई, कई जगह ऐसी खबरें भी आईं। इसका वर्तमान में जो सरगना है येवेरनी प्रिगोजिन है, इसने वर्तमान रूसी राष्ट्रपति व्लादिमीर पुतिन को चुनौती दी। एक संघर्ष छोटा सा देखा गया, ऐसा लगा कि कुछ होगा बड़ा, लेकिन इसको आसानी से दबा दिया गया। अंततः येवरेनी प्रिगोजिन और इनकी जो मिलिट्री है, जो प्राइवेट मिलिट्री कंपनी है, वैगनर समूह है, इसको बेलारूस में सीमित कर दिया गया। तो रूसी राष्ट्रपति के विरोध में या रूसी सैन्य जो संगठन है, जो मेन मिलिट्री है, उसके अगेंस्ट इसने विद्रोह किया था, लेकिन इतना ज़्यादा प्रभावी नहीं रहा।
सैफ दक्षिण एशियाई फुटबॉल महासंघ चैंपियनशिप 2023 भारत ने कुवैत को हरा करके नौवीं बार ये टूर्नामेंट जीत लिया है। ये दूसरी बार था जब भारत ने पेनाल्टी शूट आउट में ये टूर्नामेंट जीता है। जो फाइनल खेला गया बेंगलुरु के कांतीराव स्टेडियम, याद रखिएगा कांतीराव स्टेडियम कहाँ है? बेंगलुरु में स्थित है, कर्नाटक में, यहाँ खेला गया। जुलाई, तीन जुलाई 2023 को दुनिया का सबसे गर्म दिन दर्ज किया गया मौसम वैज्ञानिकों के द्वारा, जो दुनिया का औसत तापमान रहा इस दिन 70 डिग्री सेल्सियस रहा, जो कि अब तक का सबसे गर्म है। इसके पहले 2017 2016 अगस्त में 16.9 डिग्री सेल्सियस का की गर्मी जो है, औसत गर्मी दर्ज की गई थी, वो उससे एक पॉइंट अधिक अर्थात 70 डिग्री सेल्सियस 3 जुलाई 2023 को रिकॉर्ड टूट गया। पिचावरम मैंग्रोव वन क्षेत्र अभी हाल ही में पुनर्वास कार्यों को लेकर के चर्चा में रहा। कहाँ पर स्थित है याद रखिएगा, तमिलनाडु में स्थित है। Bharat six G alliance, B six G alliance, ये पूछ सकता है क्या है या कौन-कौन शामिल है, इसमें कंट्रीज के नाम दे सकता है, गलत हो जाएगा, याद रखिएगा। सार्वजनिक निजी कंपनियां, शिक्षाविद, अनुसंधान संस्थान और मानक विकास संगठनों का एक सहयोगी मंच है, जो विशेषतः सिक्स जनरेशन जो प्रौद्योगिकी है उसको बढ़ावा देने के लिए, भारत को अग्रणी भूमिका में लाने के लिए शुरू किया गया है। इसका लक्ष्य अंतर्राष्ट्रीय सहयोग को बढ़ावा देना सिक्स जी क्षेत्र में और अन्य प्रौद्योगिकियां जो इससे जुड़ी हुई हैं, वैश्विक सिक्स जी गठबंधनों में शामिल होना, उनके साथ समन्वय स्थापित करना, भारत में सिक्स जी प्रौद्योगिकियों को बढ़ावा देना, बौद्धिक संपदा फाइव जी और सिक्स जी व अन्य समाधानों का अग्रणी वैश्विक आपूर्तिकर्ता भारत को बनाना, ये सब लक्ष्य हैं इसके। आज के लिए इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद।